हाय I am Shubhra. आज बनाएँगे Ladoo Paratha. बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही यमी है। तो चलिए बनाते हैं आज Ladoo Paratha. Ladoo Paratha खाया है क्या कभी आपने? नहीं खाया है तो ये रेसिपी देख लीजिए और बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे गेहूँ के आटे से बनाना है। जो इसका आटा जो गूँथेंगे ना आप, बिल्कुल रेगुलर डो के जैसा ही गूँथना है। और पेड़े बना लीजिएगा दो मीडियम साइज़ के, फुलके से थोड़े बड़े, और रोल कर लेना है। तो दो रोटियाँ रोल करनी है आपको सेम साइज़ की। वैसे त्यौहार होना तो लड्डू तो मंगाते ही हैं, लेकिन इस बार मैंने लड्डू मंगाया स्पेशली Ladoo Paratha बनाने के लिए। मोतीचूर का लड्डू, देसी घी का बना हुआ मोतीचूर का लड्डू, इलायची फ्लेवर वाला और मीठा भी था और थोड़े ड्राई फ्रूट्स भी थे इसमें, तो कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये देखिए दो रोटियाँ बेल ली हैं और मैं इसमें स्टफ़ कर रही हूँ मोतीचूर का लड्डू। एक पराठे के लिए दो लड्डू चाहिए, तो दो लड्डू फोड़ के अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए सब तरफ। किनारे का हिस्सा थोड़ा छोड़ दीजिएगा ताकि दूसरी रोटी उस पे डालें ना तो अच्छे से चिपक सके। अच्छी फीलिंग करेंगे ना तो खाने में बहुत अच्छा लगता है। देखिए कितना भर के मैंने इसमें डाला है, दो लड्डू डाला है। अब दूसरी रोटी इसके ऊपर रखेंगे, जेंटली प्रेस करना है, किनारे किनारे से थोड़ा सा प्रेस करना है ताकि अच्छे से लॉक हो जाए, गिरना नहीं चाहिए लड्डू। <laughs> थोड़ा सूखा आटा अप्लाई करते हुए दोनों साइड जेंटली रोल करना है ताकि जो टॉप लेयर है ना स्मूथ हो जाए। बस तवा गरम है, तवे पे डाल दीजिए। जैसे नॉर्मली रेगुलरली पराठा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना है। थोड़ा सिक जाए तो साइड्स चेंज कर लेंगे, थोड़ा पक चुका है तो पलट लेंगे, दूसरे साइड भी अच्छे से पकने देंगे। सेक अच्छे से लग जाना चाहिए। देखिए ऐसे ये सिक जाएगा और घी अप्लाई कर लेंगे। इस पे घी ही अच्छा लगेगा। वैसे भी जो मोतीचूर का लड्डू है ना प्योर देसी घी का है तो बहुत अच्छा लगेगा। दोनों साइड घी लगा के अच्छे से सेक लेना है। थोड़ा घी अच्छे से लगाएंगे ना तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा। इस पराठे को ना आप गर्मा गर्म खा सकते हैं। Ladoo Paratha तैयार है। Ladoo Paratha बना रहे हैं ना तो थोड़ा मोटा बनाइएगा। जो रोटियां बेलेंगे ना तो वो थोड़ी मोटी रहेगी तो फटेगा नहीं। देखिए कितना अच्छा बना है, दूसरा भी तैयार हो गया है। तो खाइए देसी घी वाले मोतीचूर लड्डू से बना Ladoo Paratha. कलर भी कितना अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही टेम्पटिंग। तो आप भी बनाइएगा ऐसे ही Ladoo Paratha, बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। ऐसे भी बना सकते हैं या फिर कोई त्यौहार हो ना तो भी Ladoo Paratha बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यमी।